दोस्तों आपने HOF यानि हिंदू Undivided Family Term के बारे में अकसर सुना होगा और माइड में HOF को लेके कई सारे सवाल ज़रूर आए होंगे HOF एक ऐसा Concept है जिसे Hindu Law और Indian Income Tax Act के तहत मानेता प्राप्त है इस वीडियो में हम HOF के Concept के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि HOF का मतलब क्या होता है उसके Structure क्या होता है एक HOF बनता कैसे है उसे Manage कैसे करते हैं और एक HOF होने के क्या Benefits और Limitations हो सकते हैं तो क्या HOF में Hindu शव्द किसी एक विशेज धर्म के लिए है तो ऐसा नहीं है बलकि इसमें Six, Buddhist और Jens भी शामिल होते हैं एक HOF में तीन चीज़े होती हैं Co-Parsoners, Members और करता एक HOF के पास अपने नाम पे Movable और Immovable Property हो सकती है और खुद का Pen Number और Bank Account हो सकता है Co-Parsoners by Birth, HOF की Property के हिस्सेदार होते हैं जो कभी भी HOF में अपने हिस्से के डिमांड कर सकते हैं करता Co-Parsoners में से ही एक Member होता है जो Generally Co-Parsoners में से सबसे Eldest Member होता है वो HOF के सबी Assets का ध्यान रखता है ये एक तरह के से हम कहें करता HOF के Assets को Manage करता है और Members HOF के Members होते हैं जो HOF की Income का थोड़ा बहुत लाब ले सकते हैं लेकिन उसमें हिस्सेदारी डिमांड नहीं कर सकते Co-Parsoners और Members में Main Difference यही होता है कि Co-Parsoners HOF की Property के असली हिस्सेदार होते हैं और वो कभी भी उसके डिमांड कर सकते हैं सपोज अगर वो ऐसा करते हैं तो HOF को तोड़ा जाता है और Share के According उसके Assets को सभी Co-Parsoners और जिसके नाम पे HOF है उनकी वाइफ में बांट दिया जाता है अब HOF Holder की वाइफ का नाम अलग से किसले लिया गया? वो इसलिए क्योंकि उनका HOF में उसके टूटने पे हिस्सा तो होता है लेकिन वो HOF के Co-Parsoners नहीं होती यानि उनका HOF में हिस्सा है लेकिन वो उसके लिए Co-Parsoners के तरह डिमांड नहीं कर सकती जब HOF की Property के किसी और Co-Parsoners के वज़े से हिस्से होंगे तब उन्हें अपना Partition मिलता है तो हम यह कह सकते हैं कि HOF Holder की वाइफ एकलौती ऐसी मेंबर होती है जिनका HOF में Partition Share होता है HOF के structure को example के साथ समझें तो suppose एक HOF है जिसमें सबसे बड़ा person है शाम शाम एक married person है और उसके तीन बच्चे हैं दो बेटे और एक बेटी A, B and C respectively अब इस HOF में टोटल 4 Co-Parsons होंगे शाम और उसके तीन बच्चे शाम की वाइफ इस HOF की सिर्फ मेंबर कहलाएंगी यानि वो इस HOF की Co-Parsons नहीं माने जाएंगी अब इस HOF में obviously शाम सबसे बड़ा है तो वो automatically HOF का करता कहलाता है अब बात करें इससे next generation की तो suppose A married है और उसकी वाइफ है B की वाइफ है और C भी married है और उसका भी husband है तो A की वाइफ, B की वाइफ और C का husband भी HOF के members माने जाएंगे इसके बाद मान लो A के दो बच्चे हैं एक लड़का और एक लड़की B के तीन बच्चे हैं एक लड़का और दो लड़की और C का भी एक बच्चा है एक लड़का अब रूल के according HOF जिसकी है उसके लड़कों की अगली PD तो उसकी HOF की co-personals बनेंगी लेकिन लड़की की अगली PD नहीं यानि 3rd generation में शाम के सिर्फ पोते-पोती ही उसके HOF के co-personals होंगे यानि A और B के बच्चे automatically शाम की HOF में co-personals माने जाते हैं लेकिन C के बच्चे सिर्फ members कलाते हैं इसी तरीके से एक और generation यानि total 4 generation तक एक HOF के co-personals होते हैं 1st generation के जाने के बाद 2nd generation के eldest child अपने father की HOF का करता बनता है और 5th generation HOF के co-personals में include हो जाती है और आगे ऐसे ही चलता रहता है ये तो हो गया HOF का basic structure इससे आपको ये तो समझ आ गया होगा कि HOF में होता क्या है आई आप बात करते हैं कि HOF बनता कैसे है आपको ये सुनके हरानी होगी कि HOF create नहीं की जाती वो by the law अपने आप create होती है यनि आप खुद HOF नहीं बनाते हिंदू लोग के according जिस दिन आपकी शादी होती है उसी दिन आपकी family यनि husband wife की HOF अपने आप बन जाती है ये definition है हिंदू लोग के according बात करें income tax department की definition की तो उसके according एक HOF के कम से कम दो co-personals होने चाहिए और HOF के पास कुछ capital भी होनी चाहिए तब ही HOF से उन्हें कुछ लेना देना है वना income tax department से उन्हें क्या ही लेना देना अब marriage होते ही आपके हिंदू लोग के according HOF तो बन गई लेकिन अपनी HOF के legal document बनाने के लिए आपको एक affidavit बनवाना पड़ता है जिसमें आप अपनी HOF के सभी co-personers, members की details और HOF के करता यनि अपने खुद की अधार कार्ड की details देके अपनी HOF का एक legal document रिसीव कर सकते हैं और अपनी HOF के pen card के लिए भी apply कर सकते हैं और pen number मिलने के बाद आप अपनी HOF का एक bank account भी खुलवा सकते हैं जैसे property को अपने बच्चों में divide करते हैं तो उसी तरीके से अपनी property को वो किसी HOF के नाम भी लिखुआ सकते हैं इसके लावा आप अपनी HOF के नाम पे gift receive कर सकते हैं अब HOF तो बन गई लेकिन इसका फायदा क्या है? HOF का एक major benefit है कि यह आपको legal तरीके से taxes बचाने में मदद करता है HOF एक अलग legal entity है और इसकी खुद की source of income हो सकती है इसका मतलब यह है कि HOF खुद अपना income tax return फायल कर सकता है और income tax act के various sections के तहर deductions भी claim कर सकता है जैसे कि HOF section ATC के तहर तो रुपीज 1.5 lakh तक का deduction claim कर सकता है HOF अपनी benefits के लिए incur किये गए expenses जैसे HOF के office के लिए paid rent, HOF के employees की salaries और ऐसे expenses deduction claim कर सकता है HOF की income चार तरीके से generate की जा सकती है house property, capital gain, business and profession and other sources इनके अलावा HOF कोई और काम नहीं कर सकती HOF का करता HOF के नाम पर business कर सकता है जिससे आगे जो income generate होती है वो HOF के मानी जाती है HOF के करता की personal income में account नहीं होती इस तरीके से आप कोई और काम करते हुए HOF का करता बन कर HOF के assets को manage कर सकते हैं HOF का एक और benefit यह है कि आप अपनी property को अपने बच्चों को transfer करने के लिए बिना किसी liability के साथ कर सकते हैं जब आप अपनी property को सीधे अपने बच्चों को transfer करते हैं तो transfer पे taxes भरना पड़ सकता है लेकिन जब आपनी property को HOF में transfer करते हैं तो आपके बच्चें को इससे कोई tax liability नहीं होती है इसे आप अपनी property को अपने future generations के लिए secure कर सकते हैं HOF के चलते हुए कभी भी उसके assets को किसी एक individual के नाम पे नहीं किया जा सकता लेगिन assets से जो income generate की जाती है वो अप हर साल HOF के co-personals के बीच में बाटी जा सकती है profit का share का बटवारा परस type per capita rule के according होता है यनि जिस rule के according HOF में उसके co-personals का हिस्सा होता है उसी ratio में HOF के profit को भी बाटा जाता है या फिर सभी co-personals की मंजूरी से इसे अलग ratio में भी बाटा जा सकता है अब एक HOF में किसका कितना हिस्सा होता है उसकी बात कर लेते हैं शाम की HOF में suppose 10 lakh की assets है शाम के 3 children है और wife है तो उसकी HOF में शाम का खुद का 1-5th share होगा शाम की wife का 1-5th share होगा और 3 बच्चों का यानि A का भी 1-5th, B का भी 1-5th और C का भी 1-5th share होगा अब 3rd generation में A का जो share है वही split किया जाएगा A के 2 बच्चे हैं तो A के पास जो 1-5th share है वो पूरा उसका नहीं है उसका सिर्फ 1-3rd part उसका है यानि HOF का 1-5th share A का होगा 1-5th उसके son का और 1-5th A की daughter का इसी तरीके से B के हिस्से का share भी पूरा उसका नहीं है वो भी उसके बच्चों में split होगा 1-5th B के हिस्से में आएगा 1-5th, 1-5th और 1-5th B के तीनों बच्चों में C चुकि HOF holder की daughter है तो उसका share पूरा का पूरा उसके नाम पे ही रहेगा आगे इसी तरीके से A, B के बच्चे के बच्चे अगर है तो उनमें भी share split किया जाएगा ये तो अगई share की बाते आई अब बात करते हैं कि एक HOF कितने लंबे time तक चल सकती है HOF कभी खतम नहीं होती, ये चलती रहती है जब तक उसका कोई co-personer अपने share के demand ना करे क्योंकि अगर ऐसा होता है तो फिर HOF को तोड़ा जाता है और उसके assets के हिस्से करके सही co-personers को दे दिये जाते हैं और HOF खतम हो जाती है अगर आपने HOF के नाम पे immobile property ले रखी है तो उससे आगे बेचना काफी मुश्किल हो जाता है क्योंकि purchase करने वाले person कोई डर रहता है कि बाई चांस उसे कोई ऐसी property बेश दी जाए जिसमें HOF के सभी co-personers के मंजूरी ना हो तो future में जाके वो co-personers उस property में अपने legal हिस्सा मांग सकता है इस डर से लोग HOF के नाम पे हुई property खरीदने से थोड़ा बचते हैं इसके लावद generally HOF को banks loan नहीं देते हैं और कोई ऐसी firm जिसमें HOF की partnership होती है उस firms को भी bank loan देने से avoid करते हैं HOF के सारे members को financial decision के लिए एक दूसरे से मिलकर बातचीत करनी चाहिए HOF के members को अपने personal transaction को HOF account से separate रखना चाहिए personal transaction को HOF account में add करने से HOF के financial records को सही तरह के से manage करना मुश्किल हो जाता है इन सब tips को follow करके आप अपने HOF को सही तरह के से manage कर सकते हैं और इसके benefits का फैदा उठा सकते हैं HOF एक powerful tool है जो आपके financial planning के लिए बहुत useful हो सकता है इस वीडियो में आपने HOF के concept के बारे में जाना और यह देखा कि HOF का basic structure क्या होता है इसे create कैसे करते हैं इसके benefits क्या है और इसको कैसे manage किया जा सकता है अगर HOF के regarding आपके कोई भी doubt है तो आप नीचे comment section में पूछ सकते हैं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो इसे like and share भी कर सकते हैं तक कि आपके friends को भी HOF के बारे में घ्यान मिले मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में